संस्कृति का अर्थ स्पष्ट करते हुए उसकी विशेषता बता। संस्कृति का अर्थ क्या है, यानी कि culture का अर्थ क्या है, उसकी विशेषता क्या क्या है, उसके बारे में जानेंगे। संस्कृति का मतलब होता है इंग्लिश में culture. तो संस्कृति किसे कहते हैं, उसकी विशेषता क्या है, उसके बारे में इसमें जानेंगे। संस्कृति लोगों के व्यवहार का प्रतिमान है, जिसे लोग कैसा व्यवहार करते हैं उसका एक प्रतिमान संस्कृति, जिसमें उनके विश्वास, मूल्य, आचार संबंधित नियम, सामाजिक प्रतिमान आदि सम्मिलित रहते हैं। यह समाज का जीवन विधि है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होता रहता है। यह जैसे संस्कृति एक समाज का सामाजिक प्रतिमान आदि सम्मिलित रहते हैं। संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पर जाते रहती है, हस्तांतरित होता है, यानी कि जिससे कि आपका किस प्रकार की सामाजिक संस्कृति है उसी प्रकार की आगे वाला पीढ़ी भी होगा। आप जानते हैं संस्कृति की विशेषता, कि संस्कृति की क्या क्या विशेषता है उसके बारे में। तो पहला विशेषता है संस्कृति सीखी जाती है। संस्कृति व्यक्ति को सीखा हुआ व्यवहार प्रतिमान है जो व्यक्ति समाजीकरण की प्रक्रिया के दौरान सीखता है, मतलब समाज की प्रक्रिया के दौरान या व्यक्ति में अपने माता पिता का वंशानुक्रम में प्राप्त होता है, जिससे व्यक्ति को अपने माता पिता के वंश से भी संस्कृति की प्राप्ति होती है। तो दूसरा है सामाजिक संस्कृति सामाजिक होती है, जैसे कि संस्कृति किसी एक व्यक्ति ही नहीं वरन संपूर्ण समाज की होती है। जैसे हिंदू धर्म में अपना एक संस्कृति है, दूसरा धर्म में उसका भी अपना एक संस्कृति है, जिनके नियम प्रत्येक हिंदू पर लागू होते हैं। जैसे हिंदू धर्म का एक संस्कृति है कि वह गो मांस नहीं खाए, यानी कि गाय का मांस नहीं खाता है, और मुसलमान धर्म का संस्कृति है कि वह सुअर नहीं खाता है, तो वह हर जाति पर लागू होता है। इसी प्रकार मुस्लिम संस्कृति, जनजातीय संस्कृति उस समाज के प्रत्येक सदस्य के लिए है। जैसे कि सब जाति का, सब धर्म का अपना अपना संस्कृति है, अपना अपना नियम है, तो वह हर जाति धर्म में नियम हो लागू होता है। तीसरा है संस्कृति का हस्तांतरित होना। जैसे प्रत्येक संस्कृति पीढ़ी दर पीढ़ी में हस्तांतरित होता है, यानी कि बदलता है। मानव भाषा एवं अन्य प्रतीकों के माध्यम से अपना अनुभव, मूल्य, विश्वास आदि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में हस्तांतरित होता रहता है, यानी कि अलग अलग हस्तांतरित होता है, बदलता है, जा दूसरे में होता है।
चौथा है, संस्कृति परिवर्तनशील होता है। जैसे संस्कृति परिवर्तनशील होता है, बदलते रहता है। संस्कृति में सामाजिक परिस्थितियों एवं आवश्यकताओं के अनुसार परिवर्तन होते रहता है, जो व्यक्ति को अपने समय के अनुकूल करने में सहायक होती है। प्राचीन काल से लेकर अब तक भारतीय संस्कृति में अनेक परिवर्तन हुए हैं और इसी कारण आज की भारतीय संस्कृति में अनेक परिवर्तन हुए और इसी कारण आज भी संस्कृति, भारतीय संस्कृति समय के साथ कदम कदम मिलाकर चल रही है। यानी कि जैसा देश वैसा भेष, वैसी ही संस्कृति भी अलग अलग प्रकार की है। जैसे कि आज से सौ साल पहले आदमी धोती पहनते थे, उसकी अलग संस्कृति थी, अलग सभ्यता, लेकिन परिवर्तन होके आज हम लोग जींस पहनते हैं तो ये एक अलग सभ्यता है, संस्कृति है। पांचवा है, संस्कृति चयी होती है। संस्कृति सचयी होती है, अर्थात नए तत्वों को ग्रहण करती रहती है और इस प्रकार उसका विश्वास और प्रसार होता है। छठा है संस्कृति की विशेषता में संस्कृति मानवीय मानवीय होता है। संस्कृति मानव को बहुत बड़ी आवश्यकता है। संस्कृति का विभाजन तत्व मानव की आवश्यकता पूर्ति, आवश्यकताओं की पूर्ति करती है और उसे संतुष्ट प्रदान करती है। सतवा है संस्कृति संस्कृति मूर्ति एवं अमूर्त तत्वों की समावेश है। संस्कृति में मूर्त भौतिक तथा अमूर्त अभौतिक तत्व दोनों सम्मिलित मशीनों, उपकरण, वस्त्र, मकान तथा मानव निर्मित अन्य वस्तु आते हैं, जबकि अभौतिक वस्तुओं में उसके विचार, मूल्य, विश्वास आदि सम्मिलित है। संस्कृति का अस्तित्व इन दोनों तत्वों को मिलाकर बनता है। ये थे संस्कृति की विशेषता और अर्थ।